हे गाइस, आज के अपने इस वीडियो में हम Tally Prime में E-Way bill बनाना सीखेंगे। तो E-Way bill बनाने से पहले हम ये जान लेते हैं कि E-Way bill क्या है। E-Way bill का मतलब है electronic way bill. Electronic way bill का मतलब ये होता है कि जब गुड्स सेम स्टेट में भेजे जाते हैं, यानी कि अगर आप दिल्ली में रहते हो और आप दिल्ली में ही एक जगह से दूसरी जगह पर गुड्स को भेज रहे हो तो तब E-Way bill बनाया जाता है। या फिर जब गुड्स को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भेजा जाता है, यानी कि अगर आप दिल्ली में हो और दिल्ली से आप पंजाब में गुड्स को भेज रहे हो तो तब भी E-Way bill जनरेट किया जाता है। और यहाँ पर आपको ये ध्यान देना है कि जब आप गुड्स को सेम स्टेट में ही भेजते हैं और अगर गुड्स की वैल्यू एक लाख से ज़्यादा है तो तब E-Way bill जनरेट करना मैंडेटरी है। और अगर गुड्स की वैल्यू पचास हज़ार से कम है तो फिर ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो बना भी सकते हो। और इसी तरीके से जब आप गुड्स को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में भेजते हैं और अगर उस केस में गुड्स की वैल्यू पचास हज़ार से ज़्यादा है तो तब भी E-Way bill जनरेट करना मैंडेटरी है। तो अब हम देखते हैं कि कैसे आप Tally Prime में E-Way bill को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पर एफ इलेवन की प्रेस करेंगे और यहाँ पर आपको टैक्सेशन में जीएसटी का ऑप्शन मिलेगा, इसे आप येस करेंगे। आपको येस करके एंटर की को प्रेस नहीं करना है, पहले आप यहाँ पर येस करके डाउन एरो की प्रेस करेंगे। फिर नेक्स्ट आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा set alter company GST rate and other details, इसको भी येस करते हैं और अब हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं। इसके बाद यहाँ पर ईवे डिटेल्स में आपको इंटर स्टेट थ्रेशोल्ड लिमिट और इंट्रा स्टेट थ्रेशोल्ड लिमिट को एंटर करना है। तो E-Way bill के लिए इंटर स्टेट की जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो है पचास हज़ार, वो हमने यहाँ पर एंटर कर दी है। और E-Way bill के लिए जो इंट्रा स्टेट की थ्रेशोल्ड लिमिट है वो है एक लाख, उसको भी हमने यहाँ पर एंटर कर दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर मिलता है थ्रेशोल्ड लिमिट इंक्लूड्स और इसमें आपको तीन वैल्यूज़ मिलती हैं, value of invoice, value of taxable and exempt goods and value of taxable goods. तो यहाँ से आपको उस वैल्यू को सेलेक्ट करना है जिसके बेसिस पर आप अपने E-Way bill को कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो अभी हम यहाँ पर जो है वैल्यू ऑफ इनवॉइस पर अपने E-Way bill को कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो यहाँ से हमने सेलेक्ट कर लिया वैल्यू ऑफ इनवॉइस। अब आप यहाँ पर जो है एफ ट्वेल्व की प्रेस करेंगे या आप यहाँ पर राइट साइड में आएंगे, नीचे आपको कॉन्फ़िगर का बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा print e-way bill with invoice. इसका मतलब है कि अगर आप इनवॉइस के साथ E-Way bill को प्रिंट करना चाहते हैं तो आप इसको येस करेंगे। हम इसे येस कर लेते हैं और एंटर की प्रेस करते हैं। अगेन हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करेंगे, फिर से हम यहाँ पर एंटर की प्रेस करते जाएंगे और इसको एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद आप देखते हैं कि कैसे आप E-Way bill बनाओगे। तो ऑलरेडी मैंने E-Way bill बनाया हुआ है, तो यहाँ पर हम डिस्प्ले मोर रिपोर्ट से डे बुक पर आ जाएंगे। तो यहाँ से इस वाले सेल बिल को ओपन कर लेते हैं। तो अभी जैसे मैंने यहाँ पर जो है ऑलरेडी सेल बिल बनाया हुआ है, पार्टी अकाउंट नेम में लेजर को सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद डिस्पैच डिटेल्स में आपको यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि आपको जो है मोटर व्हीकल नंबर यहाँ पर एंटर करना ज़रूरी है, यानी कि जिस व्हीकल से आपके गुड्स ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं उस व्हीकल का नंबर आपको यहाँ पर एंटर करना है। यहाँ पर ये आपकी पार्टी की डिटेल्स आ जाएंगी।
सेल्स लेजर में सेल्स अकाउंट। तो अब जैसे हमने यहाँ पर लैपटॉप सेल किया है, उसके बाद फिर हमने यहाँ पर इस पर सी जी एस टी और S G S T apply कर दिया है। इसके बाद आप देखोगे यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा provide G S T e-way bill details. तो अब अगर आपको यहाँ पर इसका E-Way bill बनाना है तो आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर येस सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप येस करेंगे तो यहाँ पर आपको कंसाइनर की डिटेल शो हो जाएगी, यानी कि जहाँ से आपके गुड्स जा रहे हैं उस पार्टी की सारी डिटेल्स आ जाएंगी कंसाइनर डिटेल में, और कंसाइनी डिटेल्स में उस पार्टी की डिटेल्स आ जाएंगी जहाँ पर आप गुड्स को भेज रहे हो। और उसके बाद फिर नीचे आपको यहाँ पर ट्रांसपोर्ट डिटेल्स का सेक्शन मिलता है, जहाँ पर आप ट्रांसपोर्टर नेम में ट्रांसपोर्टर का नेम सेलेक्ट कर लेंगे, जिसके थ्रू भी आपके गुड्स ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं। ट्रांसपोर्टर की आईडी आ जाएगी। मोड आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है कि किस मोड से आपके गुड्स ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, by road, by rail, air या शिप। तो अभी हमने यहाँ पर रोड सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर व्हीकल नंबर आ गया। व्हीकल टाइप आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लोगे, अभी हमने रेगुलर सेलेक्ट कर लिया है। और उसके बाद आप इस बिल को एक्सेप्ट कर लोगे। तो जैसे ही आप बिल को एक्सेप्ट करोगे तो इस तरीके से ये E-Way bill जनरेशन की विंडो खुलेगी। तो अब अगर आपको E-Way bill बनाना है तो आप यहाँ पर येस करोगे। जैसे ही आप येस करोगे उसके बाद जो है एक यूज़र आईडी और पासवर्ड की विंडो खुलेगी, जहाँ पर आपको यूज़र आईडी और पासवर्ड एंटर करना है। जो आपने E-Way bill पोर्टल पर लॉगिन करते टाइम यूज़र आईडी और पासवर्ड एंटर किया था, वही यूज़र आईडी और पासवर्ड आपको एंटर करना है। और अभी हमारा जो ये Tally Prime है वो एजुकेशनल वर्जन है, तो इसलिए हमारे पास वो यूज़र आईडी और पासवर्ड की विंडो नहीं खुल रही है। लेकिन इसी प्रोसेस को फॉलो करके आप इसका E-Way bill बना सकते हो। और अब अगर आपको अभी E-Way bill नहीं बनाना है, आपको बाद में E-Way bill बनाना है, तो आप यहाँ पर नो कर दोगे। उसके बाद फिर जब भी आपको E-Way bill बनाना होगा, आप एक्सचेंज पर आकर सेंड E-Way bill पर आओगे तो जो E-Way bill पेंडिंग होगा जनरेशन के लिए वो आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अगर आप यहाँ पर सेंड पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आपका ये जो बिल है वो E-Way bill पोर्टल पर सेंड हो जाएगा। और अगर आपको इसको एक्सपोर्ट करना है तो जैसे ही आप यहाँ पर एक्सपोर्ट पर क्लिक करोगे तो इसकी ऑफलाइन जेसन फाइल जनरेट हो जाएगी, जिसे फिर आप बाद में अपने E-Way bill पोर्टल पर अपलोड कर सकते हो। सो गाइस, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में। बाय।